यह हमारी पंदगोभी खेती है इसको आगस्त में इसकी पौध को ओगाया जाता है और इसकी खेती अच्छी तरह जुताई करके इसको इसमें बोया जाता है पौध को थोड़ी थोड़ी दूरी पर लगाया जाता है यह हमारे बहुत कामों में भी आती है यह फास्ट पूर मे जैसे बर्गर, चाव मीन और बहुत कामों के लिए इसका इप्योग किया जाता है यह बहुत बजन में बहुत भारी होती है इसको अच्छी तरह से इसको बोने के लिए तेती करने के लिए इसको जुता ही अच्छे तरीका से कल्टिवेटर या हालाओं से होना चाहिए इसमें गोवर का खाथ जैसे बहुत अच्छी प्यदावार होती है यह बजन में भी बहुत फोस है और इसकी तेटों को इसमें मूली भी हम कर सकते हैं जैसे इसकी मेड़ों पर हम यह खेतने से दबर फसल भी ले सकते हैं इसके साथ ही और इसको खाने से स्वास्त अच्छा रहता है इसमें हम मूली या पालक मेड़ों पर भी बुए देते हैं तो इसमें कीटनासक की दबाई भी लगाई जाती है कीटनासक की दबाई किटा प्या और कुछ भी दे सकते हैं इसमें कीटनासक होते हैं तो इसको बढ़ाने के लिए नमी की जरुवत होती है और इसको इसको नमी चाहिए कुछ दुनों तक यह नमी में रहती है और इसको इसका टाइम काटने का साथ दिन में तयार हो जाता है इसको अच्छी तरह से दवाईयों से बढ़ा किया जाता है क्यूटनासक की दवाई डगती है इसको इसको 30-30 दिनों में काट कर बेच दिया जाता है बाजार हम अच्छे बाव से बिकती है इसमें बहुत पैसे भी कमाई जा सकते हैं यह बहुत भारी होती है इसमें एक एकड में 30-40,000 रुपे यह बहुत अच्छा लाव होता है इससे करने से कि अच्छा भारी है